शिक्षा के अधिकार पर हमला नहीं सहेंगे, नहीं सहेंगे, नहीं सहेंगे। सीबीसीएस नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, नहीं चलेगा।
फीस वृद्धि को लेकर पटना विश्वविद्यालय में प्रदर्शन किया जा रहा है। AISF के द्वारा प्रदर्शन किया जा रहा है। उनका कहना है कि फीस वृद्धि हो रही है, जिसको लेकर ये धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। क्यों धरना प्रदर्शन कर रहे हैं?
देखिए, पटना विश्वविद्यालय में नई शिक्षा नीति जो केंद्र की भाजपा की सरकार लेकर के आई है, उस नीति के तहत CBCS को लागू किया गया और फीस वृद्धि हो गया। जो कोर्सेज एनुअल थे अब वो कोर्सेज सेमेस्टर वाइज हो गए हैं और सीधे फीस दोगुना हो गया है। तो ये एक तरह से विश्वविद्यालय को निजीकरण की ओर ढकेलने की साजिश है। इस साजिश के खिलाफ जो फीस वृद्धि को वापस बढ़ाया गया है उसको वापस करने की मांग को लेकर के और पटना विश्वविद्यालय को ये बचाने की लड़ाई है, क्योंकि अब धीरे धीरे देश भर में जो नई शिक्षा नीति का प्रयोग किया जा रहा है और विश्वविद्यालयों को प्राइवेटाइज करने की कोशिश की जा रही है, उसकी आग, उसकी आंच अब पटना विश्वविद्यालय के ऊपर भी लगने लगी है। और पटना विश्वविद्यालय को का निजीकरण होने से बचाने और पटना विश्वविद्यालय में फीस वृद्धि जो हुई है उसको वापस विश्वविद्यालय प्रशासन ले, इसी को लेकर के आज हम लोग पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं। आयशा कुमार दिव्यम।
अच्छा, एक बात बताइए, सेमेस्टर वाइज हो रहा है इसलिए आपको दिक्कत हो रहा है? आप चाह रहे हैं जो ईयरली पहले होता था वैसे ही हो?
सवाल ईयरली और सेमेस्टर का नहीं है, सवाल फी हाइक का है। हम लोग फीस वृद्धि को वापस करने के लिए किए हैं, क्योंकि नई शिक्षा नीति यह कहता ही है कि विश्वविद्यालयों का निजीकरण कर दिया जाएगा। नई शिक्षा ये कहता ही है कि हम ग्रेडेड ऑटोनॉमी लेकर के आएंगे। ग्रेडेड ऑटोनॉमी का मतलब ही होता है कि विश्वविद्यालय को जितनी ऑटोनॉमी देंगे, ऑटोनॉमस बनाएंगे और वो अपना फीस खुद तय करेंगे। तो इसके खिलाफ लड़ाई है। फी हाइक जो हुआ है, फीस वृद्धि जो हुआ है, इसको वापस करने की लड़ाई है, क्योंकि आम मध्यम गरीब नीचे परिवार के जो लोग हैं, जो लड़के छात्र छात्राएं आते हैं, वो एक पब्लिक फंडेड यूनिवर्सिटी है और इसका बजट देना, इसको चलाना ये सरकार की जिम्मेदारी है। और सरकार अपनी जिम्मेदारियों से हटना चाहती है ताकि गरीब वंचित तबके के लोगों को उच्च शिक्षा से दूर किया जा सके।
2020 में ये नीति आया था, आप 2023 में कर रहे हैं।
दरअसल 2023 में हम नहीं कर रहे हैं, 2020 में आया था, 2020 से ही आयशा का आंदोलन चल रहा है और देश भर के अलग अलग विश्वविद्यालयों में पीयू में हमने सिग्नेचर कैंपेन चलाए, पीयू के भीतर हम आंदोलन किए, उसके अलावा SU, DU, JNU, BHU तमाम जगह आयशा आंदोलन कर रहा है। और हमने दिल्ली में इसके खिलाफ छात्र संसद भी लगाया था जंतर मंतर पे। तो ये लड़ाई नई नहीं है हमारी, हम लंबे समय से चल रहे हैं। सरकार बिना किसी बिल इसकी चर्चा किए, बहस किए, अलोकतांत्रिक ढंग से ये नई शिक्षा नीति को लेकर के आई है और इसके खिलाफ हमारी लड़ाई है।
ये आपको लगता है कैसे प्रदर्शन करने से आपकी मांग पूरी की जाएगी?
देखिए, बिल्कुल हम लोगों ने किया है, बहुत सारी मांगे पूरी भी हुई है। आज के दौर में जैसा कि हम देख रहे हैं, पटना विश्वविद्यालय को बिहार के विश्वविद्यालयों का प्रयोगशाला बना दिया गया है। आए दिनों हम देखते हैं कि कभी हॉस्टलों का फी, कभी कुछ फी, कभी मेस फी, मेस तो चलती नहीं है सुचारू रूप से। तो यहाँ प्राइवेटाइजेशन कैसे पटना विश्वविद्यालय को किया जाए, उसके बाद अन्य विश्वविद्यालय जिसके लचर हालत है उसको कैसे ख़त्म किया जाए और बिहार के पूरी हायर एजुकेशन को बर्बाद किया जाए, ये सरकार चाह रही है। और नई शिक्षा नीति पूरे पूरे शिक्षा को, हायर एजुकेशन को पूरा पूरा प्राइवेटाइजेशन करने का दे रहा है।
कहीं ना कहीं जो फीस बढ़ाया जा रहा है, फैसिलिटीज बढ़ाया जाएगा, इसीलिए तो बढ़ाई जा रही है।
नहीं, देखिए, फैसिलिटीज बढ़ाया जाएगा ऐसा बस पेपर पे दिखाया जा रहा है। जिन चीज़ों का चार्ज जो लिस्ट बनाया गया है कि ये चार्ज बढ़ रहे हैं, वो कहीं भी अब फालतू में दिखा रहे हैं कि साइकिल स्टैंड, किसी कॉलेज में साइकिल स्टैंड ही नहीं है। लैब का सुविधा पे मांग रहा है 600 रुपया, लैब होता ही नहीं है तो 600 रुपया किस बात का सुविधा अगर दिया जाता तब भी ये सरकारी कॉलेज है और यहाँ पब्लिक फंड के द्वारा ये कॉलेज चलती है, यूनिवर्सिटी चलती है। यहाँ गरीब, शोषित, वंचित किसान के बच्चे पढ़ते हैं। यहाँ कोई टाइकून के बच्चे पढ़ने नहीं आते, यहाँ बिजनेसमैन के बच्चे पढ़ने नहीं आते हैं। प्राइवेट कॉलेज किसके लिए?
उन लोग के लिए तो आरक्षण है ही, ST SC के लिए।
आरक्षण, SC ST आरक्षण की बात नहीं है। सवाल है कि यहाँ जो विश्वविद्यालय में जो आते हैं, एक गरीब किसान मजदूर के बच्चे पढ़ने के लिए आते हैं।
कब तक प्रदर्शन कीजिएगा,
पीजी करने में 30,000 रुपये अगर देने होंगे मैडम, बताइए गरीब का बच्चा कि किसान का बच्चा दे पाएगा क्या? क्या वो हायर एजुकेशन में जा सकता है क्या? आप खुद सोच सकते हैं इस चीज़ को। क्या हमारे इससे जो किसान के बच्चे हैं, क्या वो विश्वविद्यालय में आकर पढ़ सकता है? विश्वविद्यालय में कौन जाता है? वो गरीब घर का बच्चा, जो किसान के बच्चे होते हैं, पिछड़े के बच्चे होते हैं, दलित के बच्चे, वो सारे लोग आते हैं यहाँ पे और उनका 30,000 रुपये हायर एजुकेशन सोच भी नहीं सकता है वो। तो इसलिए इसकी लड़ाई है कि CBCS और NEP को वापस लेने की बात है।
कब तक लड़ाई कीजिएगा, कब तक कीजिएगा?
जब तक फीस वृद्धि वापस नहीं होगा, जब तक नई शिक्षा नीति रद्द नहीं होगी, तब तक लड़ाई जारी रहेगी। लड़ना है भाई, ये तो लंबी लड़ाई है, जीतने के वास्ते मसाल को जलाई है।
तो आप देख रहे हैं यहाँ पर ये बोल रहे हैं जब तक इनकी मांग है वो पूरी नहीं की जाएगी तब तक ये लोग प्रदर्शन करेंगे। कहीं ना कहीं जो बच्चे जो आते हैं जिनके पास फीस की फैसिलिटीज़ नहीं रहती है उनके लिए बहुत ही ज़्यादा हाई है फीस, इसको लेकर ये लोग प्रदर्शन कर रहे हैं। बन रहे हैं KASHISH NEWS के साथ मैं काजल सर्विस।